जैश्रीराम दोस्तों टाटा IPL 2024 राजस्थान रोयल वर्सिस दिल्दी कैपिटल्स मैच नमबर नो खेला जाएगा भाई शाम को 7 बज़ कर 30 मिनट पर इस मैच में आपके लिए क्या चीज़े इंपोर्टेंट रहेंगी कौन से प्लेयर चलेंगे कौन से प्लेयर नहीं चलें लाश्ट मैच में बटलर फ्लोप रहा थीक है बटलर को सारी दुनिया कैप्टन वी सी दे कर आई थी हमने नहीं दिया वन साइड़िड विनिंग की संजु सैंसन को हमने टीम में रखा उन्होंने जबरतस परफोर्फोर्मेंस की पलस यहां पर जो बोलर अच्छे करके गए वो सारे के सारे बोलर अपने टीम में थे तो ऐसे ही बाई दिल्ली की तरफ से अगर आप देखोगे ना तो लास्ट मैच में देखे सारी दुनिया व्रागी थी रिशब पंत के पीछे और हम बागे थे शायोप के पीछे शायोप ने आलंकि जादा कुछ खास डिफरेंस न देख लीजिए लास्ट मैच में आपको सलेक्शन मैं एक बार यहां से देख लिता हूं फिर मां आपको बताता हूं बाई लास्ट मैच में सलेक्शन था खली लेमद का कि 13% सिर्फ 16% हमने टीम में ले रखा था वन साइड़िड सिंगल एंडिडरी वन साइडिड आप स्क्रीन आपको दिखने स्टार्ट हो गई होगी जो सबसे इंपोर्टन चीज है यहां पर मैच की डेट और टाइमिंग आप पहले चेक कर लीजिए सबसे पहले यहां पर आप देखिए मैच नंबर 9 खेला जाएगा 28 मार्च को और यहां पर शाम को 7 बज़ कर 30 मिनट पर अ के यहां पर जो लाश्ट 20-20 मैच हुए उसमें से 9 मैच बैटिंग फर्ष्ट करने वाले टीम ने विन किया और 11 मैच बैटिंग सेकिंड करने वाले टीम ने विन किया है राजस्थान रोयल्स की बात करे तो इन्हों ने अठावन में से 49 मैच बिन किया अपने दिल्ली कैप लेगी जो लाश्ट मैच यहां पर हुआ था उसके अगर बात करे तो देखे राजस्थान रोयल्स ने 113 मेर रन बनाए चार विकेट के नुक्सान पर डिफीट गया कि इसको लखनो सुपर जायंट को उन्होंने 113 रन बनाए पेसर्स को मिले बाई टोटल साथ विकेट ने 10-2 ओर होंगे उसके बाद भाई य कि थोड़ सा स्लोडल होना स्टार्ट हो जाई करोस्कि रहेगा अलांकि इसमिक्स करों उतना ज्यादा इंपोर्टन्ट नहीं profund फिरवी मा करूँत अगर डू-टर नहीं रहता तो स्ञट इमнить म के स्मिनर आपके लिए बड़े इंप पर यहां पर आपको फिर से पेसर का आपको दबबबा देखने को मिल रहा है तो यानि कि बाई पर सकता है पेसर को थोड़ी ज्यादा एक मिलें लेकिन जैसे इस पर और मैची जोंगे then by spinners का रोल वापस से important होने वाल है अब चलिए भाई यहाँ पर अगर बात करें तो नीचे चलके अगर आप देखोगे तो भाई यहाँ पर राजस्थान रोयल्स इस वेन्यों पर इनकी जो playing 11 जो रही थी last match में उसमें भाई उन players ने क्या performance दे रखी है जोस बटलर ने 43 के अवरेज से आपर रन बना रखे 16 मैच माई 615 जो जो लास्ट मैस था उसमें वाई तीन कैसे ड्रोप होने के बाद बंदे ने कितने रन बनाए थे वाई शायद 40-45 अनों ने बनाए थे और इतनी अच्छी domestic form में होने के बाद रियान पराग भाई हमेशा रियान परागी रहेगा यह नहीं चलने वाला वाई एक दो मैस में चल जाए तो अलग बात है बाकी जील में जील में ट्राइ कीज़ेगा आपके लिए ज्यादा इंप्रेंट नहीं रहेगा बाकी आंसे अगर बात करें जो शिम्रन एटमायर है इनकी देखिए इनकी अगर बात करें ना तो फरस्ट निंग में अगर अपने लिए ना रहे है दुरूजुरेल अब देखिए मैं पर्सनली मेरे को क्या लग रहा था कि नंबर चार पर दुरूजुरेल को खेलना चाहिए था और इसको भाई नीचे डाल दो यहां पर या फिर टीम से बाहर बैठा दो तो वह ज्यादा अच्छा अच्छा नहीं पर रिस्क लेता है और वह भाई रिस्क अगर चक्का लग गया तो ठीक है और वर लगा या उट तो नहीं है इसको ठीक है तो यह चीज है और यहां पर अगर दुरूजुरेल नंबर चार पर खेलेगा तो राजस्तान के टीम और बैटर करेगी यह पकी बात है अब यहां से मश्टर पिक रहेगा ओल्मोस्ट हार एक मैच में बीच-बीच में अपने लाश्ट सीजन में भी देखा होगा उससे पहला भी देखा होगा वाई रवी चंद्र नस्विन को तभी भी टोपोटरन प्रमोट कर दिया जा रहा था तो अगर मान लोग फीर ऐसा होता है अग रहते हैं लेकिन विकेट जाता नहीं चटका पाते हैं ट्रेंट वोल्ड भाई पांच मैच में छे विकेट आवेश कान दो मैच में तीन विकेट यूजी चहल बारा मैच में पंदरा विकेट इस रहने उपर निकाले हुए दिल्लिक एपिटल्स की तरफ से भाई डेविड जबरदस्त प्लेयर भाई यहां पर अगर आप देखोगे 34 के अवरेज से तीन मैच में एक सो चार रंड बनाए है मिशल मार्स ने एक मैच खेला 35 रंड बना है रिशब पंद की बात करें तीन मैच में एक सो पंदरा रंड बना है पनपालिस के अवरेज के साथ वही अगर तीन मैच म läuft सुरीत कुमार की बात करें चार मैच में जबीटि रहेगा अगर सुमित कुमार के अब यहां हैं कुली वियादो साथ मैच में दो किट बाई कुली यादोके प्रिविए से नची बाइक र问 गयरा चार मैच में में जाहीं उप direct अगर ट्राई गर सकते हैं इutch है तो यहां पर अगर आप देखोगे तो यह इनके वाई जो लास्ट एट्टो एड मैच हुए थे वो है उनके वाई आप देख सकते हो चेक कर सकते हो रिकूर्ड बाकि मेरे को ज्यादा कुछ यह खास लगे नहीं इसलिए वाई मैं अभी इनको थोड़ा सा इग्नोर कर रहा तो जोस बटलर ने 38 के अवरेंज से रन बनाए दिल्ली के सामने यसश्वी जैसवाल की बात करें तो यसश्वी जैसवाल ने बाई चार मैच मिक्स ओठार बनाए 39 के अवरेंज से संजु सैंसन की बात करेंगे 16 मैच में 23 के अवरेंज से 286 रन रियान पराग इनको बड़े तगड़े प्लेयर बैक कर सकते हुए ठीक है संदीप शर्मा है एट्रो एड में अच्छे रिकोडर ट्रेंड बोलके भी एट्रो एड में जबरतस रिकोडर यूजी चहल के भी अच्छे रिकोडर ठीक है वही अगर आप देखोगी दिल्ली की तरब से तो सब्सक्राइब यहां पर है ना है ट्रो एड में इनकी टीम थोड़ी सी हैवी दिख रही है नो डाउट इसमें कुल्दीप और अक्षर इन्होंने भी अच्छा कर रख है वही अगर आप देखोगे लास्ट मैच में क्या प्लेंग 11 रही थी राजस्थान की तो देखिए ब वही अगर आप देखो शिम्रें एडमायर पास प्राउट होगे दरू जुरेल भी सरन बनाए अब दिक्कत ही है कि दरू जुरेल देखो प्लेयर काफी अच्छा है रिसेट फों भी खत्रना करें लेकिन दिक्कत क्या है कि इतनी नीचे बैटिंग करने आता है नोट आउट पी चला जाएगा 15-25 बनाकर और हो सकता भाई नोट आउट ना भी जाए हो सकता दो चार रन बनाकर आउट भी हो जाए ठीक है क्योंकि हर बोल पे तो चक्का लगेगा नहीं सीदी सी बात है तो वो चीज भी है और चके-र बोल पे अगर शक्के मारने कोशिश भी होगी तो आउट गयोंगे रविचंद्र नस्विन चार ओर में एक मिट आवेश खान विकिट लैस यूजी चैल तीन ओर में एक मिट चार ओर दो गिट संदीप शर्मा एक मिट नांद्रे बरगर एक मिट ठीक है बाकी इनकी जो लिस्ट आपको दिख जाएगी बाकी जो बैंच के प सब्सक्राइश खान रविचंद्र नस्विन संदीप शर्मा इसके अलवा यूजी चैल यह वाई इनके ट्रेंट बोल्ट को भी यह यूज कर लेते हैं ठीक है अश्विन को वाई मोश्ली कमी यूज करते हैं डेथ में अश्विन की ज़र पर आप मांग भी सकते होगी आप पर ट्रेंट वोल्ट भी आ सकते हैं ठीक है अगर आप देखोगे ना भाई तो दिल्ली के अपिटल्स की तरफ से देखें इनकी तरफ से इंपोर्टन पर आपको काफी चीज़े समझाओंगा यहां पर अगर आप देखोगे डेविड वोर्णर ने 29 नम रहा है मिचल मार्स की बात करें बीस रण मना इसके अलावा सुमीद कुमार ने दोरन मिच अगर आप देखो तो बाई अभी शेक पोरल इन्होंने भाई सबस्टेटूट के तोर पर आकर एक अच्छी फिनिश दी ऐसे इतना यह ऐसा कुस्ताहिन को इन्होंने बात करेंगे आबे टीम बनाते टाइम बात करेंगे, कुल्दी प्यादतो इशान शर्मा खली लेमद यह आपको लिख जैएगे, ठीक है इसके अलावा अगर बात करें इनके स्टार्टिंग के ओवर गे इन्वाज, कि बात करें यहां इसके अडør मार्य को पाऊर पलेंग बोलिंग मिल सकते हैं डैथ हो एकिज्थ के बात करें तो मि कितने विगेड कि पर खेलने हैं। यह आ पर पता नहीं इस बार आई जिल में क्या हुच inspire के साथ या रही है। यह पर देखें। छहने देंद पर आपको खेलते iz ensure की में लखना लeffडू है। पर जो स्वर्ट्लर संजु शेंचंग्सषा न बंटारं Actor अफ्यक्षा का शूंगकेác चमें केक्म आपके चलिएगान सबस्साइब मैच की क्योंकि ये बंदा अगर माल लीजिए चोदा मैच के लेगा तो साथ याठ मैच में टोप नोज परफॉर्मेंस रहेगी बाकी मैच में फ्लोप होगा तो यह चीज आपको दान में रखनी है जो श्मटलर टोपोडर मैच्समन पलस ऐसी जगह फिल्डिंग करता है अब बैक कीजिगा रिशब पंथ खुद ही विकीट कीपिंग कर रहा है इसलिए और लिए ज्यादा इंपोर्टेंट रहेगा लास्ट मैच मैंने शाही ओपको रिस्क लिया था क्यो लिया था क्योंकि मेरे को लगा था पंथ अपना विकीट कीपिंग नहीं करेगा लिकिन विकीरिपिंग कर रहा है तो यहां से बैटिंग सेक्षें में आप देखा गोगे तो यहां से नहींहीं करेंग ना में यहां से आपको दिख जाएंगे सूमित कुमार अब सुमित कुमार के अगर आप परफॉर्मेंस देखाऊंगे लास् amis प्लस यहां पर बैटिंग में कुछ खास नहीं कर पाए थे बट फिर भी आपके लिए एक ट्रंप कार्ड फिक इस मैच में रहेंगे सुमित कुवार क्योंकि बाई देखिए गेंदवाजी भी कर रहा है और यहां पर है ना इस वेन्यू पर वेन्यू पर वाई इनका रिकोर् है यहां पर आप देखे सुमित कुवार चार मैच में चेह विकिट है डिक है तो जरूर से आप इन्हें सकते हो अगर भाई अच्छा कर गए तो कमाल हो जाएगा तो सुमित कुवार को आप बैक कर सकते हो बाकी भाई आप अगर चाहो तो आप अपने मेन ओल्रांड रियान पराग को भी ले सकते हैं जो बोलिंग जिलिगी में करवा नहीं रहा है और भाई बैटिंग में तीन का एच शूट में बाद बना कर दे देगा ठीक है अब यहां से अगर बात करें भाई बोलिंग शेक्शन गी तो यहां पर देखें आप देखें इंपोर्टन चीजिए अच्छे प्रेशर बनाता और अच्छे विकेट से निकाल देता है यूजी चैल आपके लिए इंपोर्टन रहेगा चाहें फर्स्ट इनिंग और इसके अलावा यहां से अगर बात करें कुंदी प्याद हो कुंदी प्याद हो आपके लिए कभी इंपोर्टन रहेगा जब जो DCVP में यह चाहें कभी भी गेंद वाजी करें फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग हर जगें इंपोर्टन रहेगा आप दो चीज़े आपको द्यान में रखनी है अश्वीन अन्ना को आपको कवर रखना है जब राजस्थान की टीम सेकंड इनिंग में भाई बोलिंग करे फर्स्ट इनिंग में अगर बैटिंग आए देन आपकी टीम में अश्वीन अन्ना होने चाहिए और अगर फर्स्ट इनिंग में बोलिंग आए तो आपकी टीम में ट्रेंट बोल्ट होना चाहिए यानि कि दोनों में से कोई एक ही आपकी टीम में रहेगा या तो राजस्थ की टीम की पहले बोलिंग ही आ जाती है देन आप यहां से आवे इस खान को ट्राइ कर सकते हो अदर्वाइस भाई यहां से खले लेंगे अच्छी पिक रहने वाला है ठीक है तो यह बाई कुछ हमारे टीम रहेगे अभी के लिए टीम के प्रिव्यू की बात करें तो वह आपक है ज़्यादा वंडावन आजाएगा अगर प्रिथ्वी शो को टीम मोका देती है तो भाई यह वंडावन आजाएगा में बाकि अगर बात करें तो वीसी आप यहां से दे सकते हो वाई किसको अक्षर पटेल को अधर्वाइस भाई आप उपनी टीम में वीसी किसे दे सकते यहां पर भाई मैं थोड़ा सा अगर दिल किया तो नहीं बोलिंग कराएगी पहले बैटिंग करेगी दैन मैं अक्षर पडिल कर जा सकता हूं ठीक है यह चीज आपको दहन में रखने हैं बाकी जोश्वटलर आपके लिए अच्छा से एक सेफ वीजी का उप्शन है टीम प्र है ओलमोस्ट ओलमोस्ट पाइनल टीम है बट इस टीम में अगर कोई भी जैंजमेंट होता है कुछ भी अपडेट आती है डारेक्ट इंफोर्मेशन आपको पहा मिलेगी सिर्फ और सिर्फ अमारे टेलिग्राम चैनल पर तो जोईन कर लीजेगा बाकी मैं मिलता हूं आपसे मैश टाइम पर टेलिग्राम चैनल पर तब तक के लिए बाई जैहिंद बंदे मात्रम